भारत सरकार की ओर से इस साल दिये गए पद्म पुरुसकारों के संबंध में योग गुरु बाबा राम देव ने निशाना साधा है। सरस्वती स्वामी विवेकानन जी या शिवकमार स्वामी जी मैं भारत सरकार से आगरह करता हूँ कि अगली बार कम से कम किसी सिन्यासी को दिया जाए। देश की आजादी को नियंतरित करने के लिए ऐसे लोगों को मताधिकार, सरकारी नौकरी और सरकारी मिटिकल सुविधा नहीं दी जानी चाहिए जिनके दो से अधिक बच्चे हों। चाहें वे हिंदू हो या मुसल्मान। इसके बाद ही जन संख्या पर अंकुष लगाया जा सकेगा। इसके साथ ही योग गुरु रामदेव ने कहा, ऐसे लोगों को चुनाव नहीं लड़ने देना चाहिए, सरकारी स्कूलों में दाखिला नहीं देना चाहिए, सरकारी अस्पताल में उपचार और सरकारी नौकरिया नहीं मिलनी चाहिए। गंतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर देश की तीन हस्थेयों को भारत रत्न से समानित करने की घोशना हुई। किया जा चुका है। तभी जानते हैं कि संध का विचार हिंदू राष्ट्रवाद पर आधारित था। लेकिन नाना जी देश मुखने संध और देश को एक नया विचार मैं अपने लिए नहीं अपनों के लिए हूं दिया। नाना जी ने अपनी कर्म भूमी भगवान राम की तपो भूमी चित्रकूट को बनाया। नाना जी का मानना था कि जब अपने वन्वासकाल के प्रवास के दोरान भगवान राम चित्रकूट में आधिवासियों तथा दलितों के उथान का कार्य कर सकते हैं तो वे क्यों नहीं। पहली बार 1989 में आये तो यहीं बस गए।